अखिलेश जी अब मुंगेरी लाल जी के मुंगेरी लाल के हसीन सपने कैसे देख रहे हैं, मुझे नहीं समझ में आ रहा है, क्योंकि 2014 से लगातार चार चुनाव हारते चले आ रहे हैं।
चुनाव में मतदान किया है, क्या दावा है उत्तर प्रदेश का?
देखिए, हम लोग केवल हरदोई में नहीं, आज उत्तर प्रदेश में जहाँ जहाँ भी मतदान हो रहा है, भारतीय जनता पार्टी बहुत भारी मतों से हर जगह जीत जीतने जा रही है, क्योंकि हम अपनी सरकार की छः वर्ष की उपलब्धियों को लेकर जनता के बीच में गए थे। और जो माहौल मैंने मैं भी कई जनपदों में गया और जो माहौल मैंने जनता के बीच में देखा है, एक बड़ा समर्थन हमारी सरकार के प्रति लोगों का समर्थन आया है। और भारतीय जनता पार्टी की जो का नेतृत्व है, चाहे वो मोदी जी की नेतृत्व में हो या चाहे प्रदेश के सरकार के नेतृत्व, आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में हो, उत्तर प्रदेश का जनमानस भारतीय जनता पार्टी के सभी प्रत्याशियों को भारी मतों से जिताने जा रहा है चुनाव में।
शिवपाल यादव का बयान शिवपाल यादव का बयान है कि नौकरशाही के भरोसे चुनाव हो रहा है, सही मतदान हो जाए तो भाजपा कहीं से नहीं जीतेगी।
देखिए देखिए शिवपाल जी वरिष्ठ नेता हैं, मैं उन पे तो कोई ऐसा टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा, लेकिन मेरे ख्याल से शायद समाजवादी पार्टी को अभी भी उस कार्यकाल में वो जी रहे हैं जिस कार्य जब उनकी सरकार थी प्रदेश में और जिस तरीके से गुंडागर्दी के बल पे वो उत्तर प्रदेश में चुनाव जीता करते थे। और इसका प्रत्यक्ष प्रमाण है कि 2014 के बाद से जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार देश में बनी है और निष्पक्ष चुनाव शुरू हुए हैं, समाजवादी पार्टी का सुपड़ा उत्तर प्रदेश से साफ हुआ है।
अखिलेश यादव का एक बयान आया है, उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी सभी सीटें जीत रही है, भाजपा डरी हुई है, इसीलिए नेता उनके हेलीकॉप्टर से टहल रहे हैं।
अखिलेश जी अब मुंगेरी लाल जी के मुंगेरी लाल के हसीन सपने कैसे देख रहे हैं, मुझे नहीं समझ में आ रहा है, क्योंकि 2014 से लगातार चार चुनाव हारते चले आ रहे हैं, 24 की भी तैयारी है। और समाजवादी पार्टी का गुंडा राज, माफिया राज उत्तर प्रदेश की जनता नहीं भूली है। समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में समाप्तवादी पार्टी हो चुकी है और उत्तर प्रदेश के 25 करोड़ जनमानस का विश्वास भारतीय जनता पार्टी के प्रति है।
चुनाव चुनाव में मतदान किया है, क्या दावा है उत्तर प्रदेश का?
देखिए, हम लोग केवल हरदोई में नहीं, आज उत्तर प्रदेश में जहाँ जहाँ भी मतदान हो रहा है, भारतीय जनता पार्टी बहुत भारी मतों से हर जगह जीत जीतने जा रही है, क्योंकि हम अपनी सरकार की छः वर्ष की उपलब्धियों को लेकर जनता के बीच में गए थे। और जो माहौल मैंने मैं भी कई जनपदों में गया और जो माहौल मैंने जनता के बीच में देखा है, एक बड़ा समर्थन हमारी सरकार के प्रति लोगों का समर्थन आया है। और भारतीय जनता पार्टी की जो का नेतृत्व है, चाहे वो मोदी जी की नेतृत्व में हो या चाहे प्रदेश के सरकार के नेतृत्व, आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में हो, उत्तर प्रदेश का जनमानस भारतीय जनता पार्टी के सभी प्रत्याशियों को भारी मतों से जिताने जा रहा है चुनाव में।
शिवपाल यादव का बयान शिवपाल यादव का बयान है कि नौकरशाही के भरोसे चुनाव हो रहा है, सही मतदान हो जाए तो भाजपा कहीं से नहीं जीतेगी।
देखिए देखिए शिवपाल जी वरिष्ठ नेता हैं, मैं उन पे तो कोई ऐसा टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा, लेकिन मेरे ख्याल से शायद समाजवादी पार्टी को अभी भी उस कार्यकाल में वो जी रहे हैं जिस कार्य जब उनकी सरकार थी प्रदेश में और जिस तरीके से गुंडागर्दी के बल पे वो उत्तर प्रदेश में चुनाव जीता करते थे। और इसका प्रत्यक्ष प्रमाण है कि 2014 के बाद से जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार देश में बनी है और निष्पक्ष चुनाव शुरू हुए हैं, समाजवादी पार्टी का सुपड़ा उत्तर प्रदेश से साफ हुआ है।
akhilesh yadav का एक बयान आया है, उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी सभी सीटें जीत रही है, भाजपा डरी हुई है, इसीलिए नेता उनके हेलीकॉप्टर से टहल रहे हैं।
अखिलेश जी अब मुंगेरी लाल जी के मुंगेरी लाल के हसीन सपने कैसे देख रहे हैं मुझे नहीं समझ में आ रहा है, क्योंकि 2014 से लगातार चार चुनाव हारते चले आ रहे हैं, 24 की भी तैयारी है और समाजवादी पार्टी का गुंडा राज, माफिया राज उत्तर प्रदेश की जनता नहीं भूली है। समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में समाप्तवादी पार्टी हो चुकी है और उत्तर प्रदेश के 25 करोड़ जनमानस का विश्वास भारतीय जनता पार्टी के प्रति है।